का जेवर हो उनके अगर लूग बेखुबी पहचान खोरं मगर बाला चैर एक गरदन क्या है जिकर मैं न देखी तक उनकी का लाई नहीं प्राता जी मैं न इन जेवर को पहचान सकता हूँ अगर कोई उनके पाउं का जेवर हो तो लाईए और मुझे दिखाईए कि मुझे अच्छी तरह बैचान है और इन चैरों के जेवर का मुझे क्या ग्यान है या मैं प्राता ही सीता जी के पास जाता था और अपना साओं के चर्णों में जुकता था तो उस वक्त पाउं का वो जेवर मुझे नजर आता था अन्ने था मैंना आई तक इन के इसन नजर नहीं हुखाई तो ये जेवरों की निजवत लेहरी समझे मैं कोई बात में यहाई भाताइ नहीं है ये फूल अपन किसकी पैजान करो बिलाशक जैसी ताजी के पाउं का गहना है लखमन तुम दन ले हो आपकी इस शरम लजा का कहना है जैसी ताजी के पाउं का गहना है इसमे प्रेम बक्ती की बेर प्रेम साल प्यदा कराई है जो आज तक देखने में और सुनने में तब ही नहीं आई है इदर मुझकम बक्त का भाई जिसको अपने खुटे भाई थी इस तरही ही भाई और मुझको घर से निकाल कर जंगलों की खाक्शन गाई अचेरे गे है आप दोनों आप सुतेले भाई है जिनकी मिच्टा का जिमाना गीद राता है और गयातों पर मेरा सकाब भाई कह राता है